किशन गड़ गाओं में मंगत राम नाम का एक गरीब आदमी था जो की एक फैक्टरी में मजदूरी करके अपना पेट पालता था लेकिन लॉक्डाउन के दौरान फैक्टरी बंध होने के कारण उसकी नौकरी चली गई मंगत राम की पत्नी बहुत पहले ही चलबसी थी उसके साथ अब बस उसकी दिव्यांग बेटी कमला ही रहती थी नौकरी जानी की बात उसने कमला को नहीं बताई थी वो रोज सुबह काम की तलाश में निकलता और शाम ढलने पे लोटता था कमला अरियो कमला कहां चली गई बिटिया बाबा आप आ गए फैक्टरी से हाँ बिटिया आ तू गया लेकिन देखो न आज फिर तेरी जलेवी लाना भूल गया कोई बात नहीं बाबा आप कल ले आना नहीं कल नहीं फैक्टरी में होली का बोनस मिलने वाला है जिस दिन मिलेगा उसी दिन तेरे लिए एक सुन्दर सी फ्रॉक और जलेवी दोनों लेता आउंगा कमला को पता था कि ना तो उसे जलेवी मिलेगी और ना ही उसके बाबा को कोई बोनस मिलने वाला है वो ये भी जानती थी कि उनकी नौकरी जा चुकी है और दिन भर कहीं दिहाडी करके दो पैसे कमाते हैं तो बड़ी मुश्किल से दो वक्त का खाना नसीब होता है वहीं दूसरी तरफ किशनगर में इन दिनों बाइकर गैंग का बड़ा खौफ था कुछ बदमाश अपनी बाइक्स के साथ गाउं में बहुत लूट पाट मचा रहे थे जान की सलामती चाहते हो तो सारा माल पैसा हमारे हवाले कर दो वरना नहीं नहीं सारा पैसा ले लो लेकिन हमें जाने दो ये हुई ना बात चलो निकलो अब यहां से कुछ दिनों बाद जब मंगत राम काम की तलाश में भटक रहा था देखते देखते होली भी आ गई सब लोग कुछ ना कुछ खरीद रहे हैं और एक मैं हूँ कि बिटिया के लिए जले भी तक खरीद नहीं सकता तभी उसकी नजर एक कपड़े की दुकान के सामने फ्रॉक पहने हुए एक पुतले पे पड़ी और वो पास जाकर उसे देखने लगा कितनी सुन्दर फ्रॉक है कमला इस फ्रॉक में कितनी अच्छी लगेगी तभी दुकान का मालिक बाहर आकर बोला ओए क्या देख रहा है चोरी करने आया है क्या तेरी तो शकल भी चोरों जैसी है नहीं साहिब मैं तो बस अपनी बिटिया के लिए ये फ्रॉक देख रहा था मंगत राम को सेट की बात बहुत खराब लगी लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकता था उस रोज उसे कहीं काम भी नहीं मिला और शाम को जब वो घर लोटा कमला बिटिया तू खाना खाले मेरे पेट में दर्द है पापा थोड़ा तो खा लीजिए नहीं बिटिया मैं सोने जा रहा हूँ सुबह तक ठीक हो जाएगा कमला समझ गई कि आज फिर बाबा को कोई काम नहीं मिला और वो भूके रहकर राशन बचा रहे हैं खोली आने में बस एक दिन बचा था मंगत राम रोज की तरह काम की तलाश में घर से निकल गया उसके जाने के बाद कमला घर से निकली और पास के एक शिव मंदिर में पहुँची भोले बाबा आप तो सबका करल्यान करते हो क्या हमारी हालत देख के भी आपको तरस नहीं आता और कितनी परिक्षा लेंगे आप हमारी मेरी माँ तो आप मुझसे छीन ही चुके हो अब अगर मेरे बाबा को कुछ हो गया तो मैं आपको कभी माफ नहीं करूँगी कभी माफ नहीं करूँगी उधर काम की तलाश में चलते चलते मंगत राम उसी कपड़े की दुकान के पास पहुँचा तो देखा कि सेट ने दुकान बंद कर दी है सेट को देख वो छिप गया कि कहीं सेट फिर से उसे बुरा भला ना कहे अरे सेट जी आज तो बड़ी जल्दी जा रहे हैं हाँ भाई कल होली भी तो है थोड़ा समय परिवार को भी तो देना चाहिए ये कहकर सेट अपना रुपियों का बैग लेकर गाड़ी में बैठा और वहां से चल पड़ा तभी वहां बाईकर गैंग के बदमाश आ पहुँचे और सेट की गाड़ी के पीछे लग गए मंगत राम को समझते देर न लगी कि ये बदमाश सेट का पैसा लोटने की फिराग में है हे प्रभू ये लोग तो सेट को लोट लेंगे लेकिन मैं करूं भी तो क्या तभी अचानक उसे एक घोड़ा दिखाई दिया मानो भगवान ने उसे कोई रास्ता दिखाया हो और मंगत राम घोड़े पे सवार होकर उन बाईकर्स का पीछा करने लगा उधर बाईकर गैंके बदमाशों ने सेट की गाड़ी को चारू तरफ से घेर लिया था सेट जिन्ना रहना है तो गाड़ी रोक के पैसे हमारे हवाले कर दे लेकिन सेट ने डर के मारे गाड़ी नहीं रोकी तभी एक बदमाश ने फायर करके के सेट की गाड़ी का टायर पंचर कर दिया टायर पंचर होते ही गाड़ी का बैलेंस बिगड़ा और वो दीवार को तोड़ते हुए एक पेड़ से टकरा गई बनमाशों ने सेट को गाड़ी से बाहर निकाला जो इस टकर से घायल हो चुका था या सेट तुम तो होली से पहले ही एकदम लालम लाल हो रहा है माल निकालो वरना आज तुमारा खून से होली खेला जाएगा मैं हाथ जोडता हूँ चाहो तो सारा पैसा लेलो लेकिन मुझे जाने दो तभी मंगत राम घोड़े से छलांग लगा कर वहाँ पहुचा अचानक हुए इस हमले से सभी बदमाश इधर उधर गिर पड़े और मंगत राम सेट को पैसों के बैग के साथ लेकर अस्पताल की तरफ भाग निकला अरे पीछा करो इसका देखो बचने ना पाए और वो बदमाश बाइक से मंगत राम का पीछा करने लगे पीशा करते करते वो उसके बराबर पहुच चुके थे तभी एक बदमाश ने फायर करने के लिए बंदूग निकाली लेकिन घोड़े ने टक कर मार के उसकी बाइक को पलट दिया उस बाइक से टकरा के दूसरे बदमाश की बाइक भी पलट गई तभी बदमाशों के सरदार ने कहा बहुत जान है इस घोड़े में अब ना रहेगा ये घोड़ा और ना रहोगे तुम सब ये कहकर उसने बंदोग निकाली ही थी कि घोड़े की एक और ठकर से उसकी बाइक भी पलट गई और वो भी नीचे जाब दिरा मंगत राम सेट को लेकर अस्पताल पहुँचा और उधर पुलिस वालों ने बदमाशों का पीछा कर उन्हें धर दभुचा सही समय पे अस्पताल पहुँच जाने के कारण सेट की जान बच गई सेट ने मंगत राम से माफी मांगी और उसे पैसे देने चाहे लेकिन मंगत राम ने कहा सेट जी बचाने वाला तो उपर वाला होता है और मैंने आपकी मदद पैसों के लिए नहीं की थी ये कहकर वो वापस घर की तरफ चल पड़ा घर पहुँचके उसने देखा कि कमला ने वही फ्रॉग पहन रखी है जो वो उसके लिए लेना चाहता था साथ ही वहाँ धेर सारे रंग और पिछकारियां भी थी बापा आप आगए देखो ये फ्रॉग कैसी लग रही है आज तो मैंने खूब चले भी बिखाई आखिर आपको नौकरी जो मिल गई है नौकरी तभी उसे वहाँ सेट जी दिखाई दिये अरे हाँ क्यों नहीं मिलेगी नौकरी आखिर तुम्हारे जैसे इमानदार आदमी की हमारी दुकान पे बहुत जरूरत है बोलो करोगे ना नौकरी नौकरी करूँगा जरूर करूँगा सेट जी और फिर अगले दिन बंगत राम और कमला ने जम कर होली खेली ये कहानी है किशनगड गाउं की जहां ज्यादतर गाउं वाले खेती करके अपना पेट पालते थे खेती के लिए वो सब बारिश पर ही निर्वर थे पर एक इसोरी सुकर है भगवान का कि हमेशा समय से बारिश हो जाता है हाँ मुरारी ये तो है भगवान की गर्बा तो है इस गाउं पर लेकिन शायद उनके गाउं को किसी की नजर लग गए एक साल बारिश ने धोखा दे रिया और पानी बिलकुल भी नहीं बरसा सारे खेट, फसलें, पेड, जमीन, सब सूप गया लोगों को पीने के पानी तक्के लाले पड़ने लगे आज ही सुनते हैं, घर में एक बुन भी पानी नहीं है बच्चे सुवर से प्यासे बैठे हैं, कुछ करिए पानी? अरे कहां से लाऊं पानी? गाउं में एक ही तलाब में पानी है और जमिंदार महां से पानी लेने नहीं देता है एक बार कोशिश तो करके देखिए ठीक है कमला, जैसा तुम कहो और मुरारी पानी लेने तलाब की तरफ चल पड़ा रास्ते में उसे कई लोग बिना पानी के ही वापस लोड़ते हुए दिखाई दिये अरे मुरारी, कोई फाइला नहीं उधर जाने का जमींदार पानी नहीं लेने देगा कहता है, एक नया तलाब खुदवा रहा है नया तलाब? लेकिन उपूराना तलाब भी तो पूरे गावे काना है फिर भी चलो हम एक बार कोशिश करके देखता हूँ लेकिन जब मुरारी तलाब के पास पहुँचा तो जमींदार ने उसे डाट कर कहा अरे तुम सब एक बार में क्यों नहीं मान जाते कितिनी बार कह चुका हूँ कि इस तलाब का पानी तुम लोगों के लिए नहीं है गाओं के बाहर एक तलाब खुद चुका है पानी लेना हो तो वहां से जाके लो अरे लेकिन वेकिन कुछ नहीं चलो जाओ यहां से मुरारी दुखी मन से वहां से लोटाया अगले दिन जब वो नए तलाब के पास पहुँचा तो देखा कि लोग वहां पर लाइन लगा कर खड़े हैं और एक एक करके तलाब से पानी ले रहे हैं अरे भाई ननको यह लाइन क्यों लगा हुआ है अरे तुम्हें नहीं पता दस रुपए देकर एक घड़ा पानी मिल रहा है पाईसा देकर पानी मिल रहा है लेकिन क्यों? कहते हैं इस तलाब का पानी बिल्कुल स्वक्ष और सेहत मन्द है अरे तो हमारे पुराने तलाब का पानी भी कौन खरा थोड़ी न है अरे यह तो सरासर गुंडा गर्दी है पहले तो जबरदस्ती इतना दूर नहीं तलाब पे भिश दिया और अब पानी का भी पैसा ले रहा है अरे नहीं चाहिए यह पानी हमें अपना पुराना तलाब ही वापस लेना चाहिए अरे लेकिन हम जमीनदार से कैसे लड़ेंगे अरे लड़ना क्यूं है जो हमारा है वो हमें मिलना ही चाहिए चलो सब लोग साथ चलते हैं लेकिन जब वो तलाब के पास पहुंचे अरे मैंने पहले भी कहा है नए तलाब का पानी तुम सब के लिए बहतर है इस पुराने तलाब का रास्ता अब तुम सब के लिए बंद हो चुका है जमिनदार साहाब हम ये मनमानी नहीं चलने देंगे हाँ हाँ हम वही लेंगे जो हमारा है और हम लेना चाहते हैं ना कि वो जो आप देना चाहते हैं बड़ी बड़ी बातें बाद में करना पहले यहां से आगे वड़के तो दिखाओ बेरिकीट्स के आगे किसान मजबूर थे इसलिए वो मन मारके वहां से लौट आए वापस लौट कर जमिंदार के सामने तो हम किसान बेबस हैं अरे नहीं बिलकुल नहीं जमिंदार ने हमरी सराफ़त को हमरा कमजोरी समझ लिया है उसको पता नहीं है कि जो किसान धर्ती का सीना चीर के फसल उगा सकता है वो दिवार तोड़ के तलाप से पानी भी ले सकता है ये दीवार कैसे तूटेगी अरे आज पास का सब गाउं में देखो जितना पुराना बेकार ट्रैक्टर है उसे भी खठा करो अभी ट्रैक्टर एक काम आएगा और इसी इसे इनकलाव आएगा और जल्दी ही गाउंवालों ने पुराने ट्रैक्टर को इखटा किया और उनके मौडिफिकेशन और रीस्टोरेशन में जुड़ गए और फिर एक सुबह गाउंवालों ने ट्रैक्टर को मौडिफाई करके ट्रैक्टर रोड रोलर में बदल दिया था आज जमिंदार को पता चल जाएगा कि किसान चाह ले तो कोई दिवार उसका रास्ता नहीं रोग सकता है जय बजरंग बली तोड़ दे दुश्मन की नली और वो सब ट्रैक्टर रोड रोलर लेके उन बैरिकेट्स की तरफ बढ़ने लगे उनकी गाड़ियों के सामने वो रोड बलॉक्स थोड़ी देर भी ने टिक पाए और जल्दी ही पूरा रास्ता साफ हो गया उनकी एकता देख जमिंदार भी डर गया अरे भागो रहे यहां से यह तो मार ही डालेंगे और अपने साथियों के साथ वहां से भाग गया तालाब के पास पहुँचकर सारे गाउवाले पानी में कूट पड़े और खुशी से जूम उठे झालाब